जय हिंद बच्चों, बहुत सारे बच्चों का ये डाउट था कि एडमिट कार्ड के साथ कौन-कौन से हमें डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं और साथ ही साथ हम एडमिट कार्ड कब डाउनलोड कर सकते हैं, किस दिन से हमारा एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा CUET का। तो बच्चे ये सारी क्वेरीज आपकी इस वीडियो में सॉल्व होने वाली है। उससे पहले मैं वीडियो शुरू करूं, एक बात बताऊंगा आपको कि बच्चा पिछली बार 2022 के CUET एग्जाम में कई सारे बच्चों ने एक ही प्रॉब्लम देखी थी, एक ही प्रॉब्लम फेस की थी। वो थी जब वो एग्जाम सेंटर पहुंच गए थे तो एडमिट कार्ड में चीजें मिसमैच थी, किसी के पास डॉक्यूमेंट्स नहीं थे, क्योंकि पहली पहली बार पेपर हुआ था, बच्चे उतने ज्यादा अवेयर थे नहीं और एक बड़ी संख्या में बच्चों को पेपर नहीं देने को मिला था because of these silly mistakes. तो आप इन सभी चीजों का ध्यान रखेंगे, इसीलिए आप तक मैं लेटेस्ट अपडेट्स लाता रहता हूं। तो जुड़े रहेंगे साइंस अड्डा के साथ। मैं आपका इंग्लिश मेंटोर आदित्य तिवारी। चलते हैं वीडियो की तरफ। आप जानने वाले हैं कि भाई आपको Latest Update क्या है आपके एडमिशन एडमिट कार्ड से रिलेटेड। तो बच्चे Latest Update की अगर मैं बात करूं तो एडमिट कार्ड पहले तो पता होना चाहिए आएगा कहां पर। हम सभी को पता है CUET की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहीं पर आएगा और उसका नाम है cuet.samarth.ac.in। अच्छा ये तो आपको पता हो गया, पर आपको क्या ये पता है कि एडमिट कार्ड कब आएगा, कब रिलीज होगा? तो बच्चे जिस दिन आपका एग्जाम है उससे तीन दिन पहले, अगर आपका 21 को एग्जाम है तो उससे तीन दिन पहले, अगर आपका 30 को एग्जाम है तो उससे तीन दिन पहले, सभी बच्चों का एडमिट कार्ड एक साथ नहीं होगा रिलीज। अब आप सोच रहे होगे ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चे कई बार पेपरों में फ्रॉजरीज हो जाती है ना, गलत तरीके से, क्योंकि ऑनलाइन पेपर्स में यही सारी समस्याएं आती हैं। तो कम दिनों में टाइम दिया जाता है ताकि कोई कलाकारी ना कर सके। आप जानते हैं, शायद नहीं जानते बच्चे हैं तो जान लें, ठीक है। तो cuet.samarth.ac.in पर आपको जाकर के लॉगिन करना है और जब आप लॉगिन करेंगे तो आपको क्या डिटेल्स डालनी पड़ेंगी, दो चीजें डालनी पड़ेंगी बच्चे। पहला चीज आपको एप्लीकेशन नंबर डालना पड़ेगा और दूसरा आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ वहां पर फिल करनी होगी। Then only आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। आगे अगर बात करें कि भाई कौन-कौन सी चीजें हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको ले जाने बहुत इंपॉर्टेंट है। Are you ready to know? Okay चलो, पहली चीज जो आपको ले जाना जरूरी है वो है print out of admit card. ये तो सभी जानते हैं भाई एडमिट कार्ड ले जाना, लेकिन उसके साथ एक सेल्फ डिक्लेरेशन भी आएगा अंडरटेकिंग का, उसको भी ले जाना जरूरी है। <coughs> आपको उसको फिल करना है खुद से, या फिर अगर आप बिलो 18 है तो आप जानते हैं कौन करेगा, आपको फिल करना होगा print out of admit card along with self declaration. साथ ही साथ आपको ले जानी पड़ेगी एक पासपोर्ट साइज फोटो। ये वही फोटो होना चाहिए, होनी चाहिए जो अपलोड की थी आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में, ठीक है। फोटो सेम होनी चाहिए, ठीक है। अगली चीज क्या ले जाएंगे आप, अगला भैया one authorised photo identity card. आप आधार कार्ड ले जाओ, पैन कार्ड ले जाओ, ड्राइविंग लाइसेंस ले जाओ अगर आपके पास है। वैसे आधार कार्ड रहेगा ज्यादा अच्छा है, और कोशिश करें जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में भरा था वही आप लेकर के जाएं, ठीक है। यहां तक आपको बात समझ में आ गई। और last but not the least, वो बच्चे जो पीडब्ल्यूबीडी सर्टिफिकेट, जिनको आप जो चाहते हैं कि भाई पीडब्ल्यूबीडी रिलैक्सेशन मिले, तो उनको अपना पीडब्ल्यूबीडी सर्टिफिकेट ले जाना पड़ेगा issued by authorised medical officer, ठीक है ना। अगर अभी भी आपको कोई क्वेरी है, कोई भी समस्या है, तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी और समस्या लिखेंगे, मैं उसका रिप्लाई करूंगा एज सुन एज पॉसिबल। ये वो डॉक्यूमेंट्स है जो आपको ले जाना नहीं भूलना है। और एट लास्ट आप सभी का धन्यवाद है, जुड़े रहिए Science Adda247 के साथ, मिलते रहेंगे Latest Update के साथ। जय हिंद।